जैसे जैसे मौसम बदलता है, साथ ही साथ हमारे खाने का टेस्ट भी चेंज होता रहता है मतलब कभी चटपटा खाने का मन होता है, तो कभी कुछ सिंपल खाना तो आज हम बनाते हैं कुछ चटपटा, Hey everyone, welcome to my kitchen, hope all are you doing well तो मैंने यहाँ पर काबुली चनेल यह हैं, जिसको मैंने overnight soak कर लिया है अब हम boil होने के लिए इसको pressure cooker में पानी, नमक, तेश पत्ता और एक खड़ी लाची के साथ डाल देते हैं तो पहले इसमें थोड़ा सा खड़ा मसाला मैंने एट किया है, जिससे इसका flavor बहुत ही अच्छा आता है, बढ़ जाता है और अब हम चलते आंगे के process में, तो यहाँ पर मैंने लासन अद्र का पेश्ट तियार कर लिया है और अब हम बनाएंगे मीठी चटनी, हमाएं पास अगर इंडली अपलीबल नहीं भी है, तो भी हम जटपट वाली मीठी चटनी बना लेते हैं इसके लिए मैंने एक पैन में पानी लिया है, तेशपत्ता, एक खड़ी लाची, सौफ और दाल चीनी, आम चूर पाउडर और साफ में मैंने यहाँ पर जैगरी डाल दिया है आप चाहे तो जैगरी पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, कश्मीरी लाल मिष डाल दिया है, इन सब को अच्छे से हमें बॉयल कर लेना है और सीम पर थोड़ी दिर हम इसको पका लेंगे, कंसिस्टेंसी आप अपने कॉर्डिंग कम जादा कर सकते हैं तो यहाँ पर यह मीठी चटनी तियार हो गई है, तो हम इसको छाल लेते हैं यहाँ पर मैंने उबले हुए आलू लिये हैं, जिसमें मैंने सॉल्ट एड़ कर लिया है लासा नदरक का पेस्ट है, हरी मिर्च है और प्याज एड़ कर लिया है आप चाहे तो यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर भी एड़ कर सकते हैं और उपर से हमने खूप सारी धनिया पत्ती डाल दिये अब इन सब को हमको अच्छे से मिला लेना है और अब हम क्या करेंगे ना, टिक्की बनाने के लिए हाथ में पहले हम ओयल ग्रीस कर लेंगे ताकि टिक्की चिपके नहीं हाथ में और ऐसे हम छोड़े-छोटे टिक्की बना लेंगे और इनको हम सूजी में रैप कर लेंगे यहाँ पर महिन वाली सूजी है तो इसमें मैंने इसको रैप कर लिया है इस रेप करने से जो टिक्की है ना वो बहुत ही क्रिस्पी बनती है बहुत ही कुरकुरी होती है और अब हम चलते हैं छोले बनाने के लिए तो मैंने तेल गरम करके इसमें हींग डाल दिया है जीरा डाल दिया हरी मिर्च और लसन अदर का पेस्ट डाल दिया है और अब हम प् तोप करके भी टमाटर को डाल सकते हैं पर प्यूरी जे छोले बहुत ही अच्छे बनते हैं और साथ में हमने डाल दिये कश्मीरी लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा जाएगा धनिया पाउडर इन सब को अच्छे से भून लेना है जब तक कि हमारा ओयल अलग नहीं हो जाता है यह देखे और तब तक हम साथे साथ इधर टिक्की सेक लेते हैं तो मैंने पैन में ऑयल डाल कर गरम कर लिया है और अब हम एक एक करके सारी टिक्की को डाल देते हैं तो मैंने यहाँ पर सूजी रैप किया है आप चाहें तो इसको जो स कि यहां होती है ना उसमें भी रैप कर सकते हैं उस से भी काफी स्वाधेस बनती है बहुत ही अच्छी अब हम दूस्य साइट से भी थोड़ा सा ओयल लगा दिते हैं और फ्लिप कर लेते हैं हमें बीच-बीच में इसको फ्लिप करते रहना है और इधर मसाला त्यार हो गया है तो हमने छोले डाल दिये हैं यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी एट कर दिया है और अच्छे से हम छोले को पॉयल कर लेंगे इधर देखें टिक की सिग गई है बहुत ही टेस्टी दिख रही है बिल्कुल क्रिस्पी और यह छोले तियार हो गए है तो इस स्टेज पर मैंने गईस को बंद कर दिया है आई हम सब कर लेते हैं तो मैंने टिक की लिए उपर से हम छोले डालेंगे थोड़ी सी जाएगी इसमें दही थोड़ी सी जाएगी लाल मिठी चटनी और हरी चटनी साथ में प्यास, धन्या बत्ती और उपर से कोई भी नमकी नेट कर लिजी और चटपटी चाट बन कर त्यार है